Let's see what are the result at the chapter one of India versus Indonesia's regional wars. And here it is. यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे एफ एस टेबल टॉप में है और ये तो भाई एक्सपेक्ट करा ही था 102 पॉइंट के साथ पहले स्थान पे, बीटीआर डेल्टा 79 पॉइंट्स के साथ सेकंड पोजीशन पे, echo esports 77 पॉइंट्स के साथ तीसरे पायदान पे, opera x 70 पॉइंट्स के साथ फोर्थ पोजीशन पे। चलिए टॉप चार में इंडिया की एक टीम है और टॉप पांच में भी है, tsg army 68 पॉइंट्स के साथ फिफ्थ पोजीशन, rrq Kazu यहाँ पे अगर आप देखें पैंसठ पॉइंट्स के साथ छठे पायदान पे, evos divine चौसठ पॉइंट्स के साथ सेवेंथ, ओरेंगुटान पचास पॉइंट्स आठवें पायदान में, बिग ब्रदर 46 पॉइंट्स के साथ नाइन्थ, ओनिक 39 पॉइंट्स के साथ टेंथ, द mafias 20 पॉइंट्स के साथ इलेवेंथ एंड गॉड लाइक इनका एक प्लेयर जुड़ ही नहीं पा रहा था 17 पॉइंट्स के साथ ट्वेल्थ पोजीशन में। एक चीज है जो पॉजिटिव मुझे लगी है ऋषि कि अपार्ट फ्रॉम एफएस कोई भी टीम इतना आगे नहीं है जिसको कल हम पार नहीं कर सकते। So Indian fans cheer up, अभी भी शो टाइम बाकी है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो टेबल टॉपर्स की टीम है वो काफी आगे, अदरवाइज बाकी टीमों को घेरा जा सकता है। टाइम फॉर एमवीपी, एमवीपी अभी कुछ शक्ति में ही जाती है, तो आई थिंक <coughs> यहाँ पे बड़ी वापसी हो सकती है। एंड टॉप फ्रैगर्स आए हैं, अरे बाप रे, टॉप फ्रैगर्स में अगर आप देखें तो एफआरएक्स के <coughs> इक्कल यहाँ पे 21 किल्स के साथ यहाँ पे मौजूद हैं और <coughs> एवोस के एम गॉड 20 किल्स के साथ द्वितीय स्थान पे, और एकोस के डूड्स, भाई इसने भाई बहुत किल करे थे, डूड्स यो डूड्स 19 किल करके भाई बड़ी पिटाई करी है, बड़ी पिटाई करी है। इस वक्त ड्यूड्स की चेहरे की मुस्कान बड़ी अच्छी लगी मुझे, <laughs> लेकिन डेफिनेटली एक राहत की सांस ली होगी इंडियन फैंस ने, क्योंकि टेबल उतना बुरा नहीं है जितना शायद उम्मीद कर रहे थे। तो चलिए।